अपने समय की लेजंडरी मूवी टाइटैनिक के स्टार कास्ट के बारे में बताने वाले हैं तो चलिए बिना देर किये करते हैं वीडियो को शुरू वेलकम बैक दोस्तों स्वागा थे आपका सेलेब्स फॉर स्टाइल में वीडियो की शुरूआद हम बैर्नार्ड हिल से करते हैं जिन्होंने इस फिल्म में कैप्टेन एडवाइड जेम्स स्मित का किरदार निभाया था बैर्नार्ड हिल अब भी टेलिविजन से जुड़े हुए हैं बैर्नार्ड हिल ने अपने करियर में बहुत नाम कमाया है अभी उनकी उम्र 76 साल है हमारे अगले केरेक्टर का नाम है लिजी केलवर्ट टाइटैनिक फिल्म के इस किरदार को सूजी एमिस ने निभाया था 1999 के बाद से सूजी एक्टिंग वेक्टिंग पूरी तरह से छोड़ चुकी है और साल 2000 में उन्होंने टाइटैनिक फिल्म के डाइरेक्टर से शादी कर ली थी सूजी एमिस की उम्र अभी 69 साल है टाइटैनिक फिल्म की रूथ डेविट बुकेटर का किरदार फ्रैंसिस फिशर ने निभाया था हलाकि उनके किरदार को ज़्यादा पसंद नहीं किया गया था क्योंकि ये तो बहुत ही नेगेटिव किरदार था लेकिन उन्होंने इस फिल्म में बिलकुल अच्छी तरह से अपना वो नेगेटिव केरेक्टर निभाया था वो भी एकदम नेचरल तरीके से फ्रैंसिस फिशर की उम्र अभी 69 साल है अब बारी आती है इस फिल्म के सबसे चहेत किरदार यानि कि जैक डॉसन की इस किरदार को हॉलिवुड के हाइस्ट पेड अक्टर लियनार्डो डिकैप्रियो ने निभाया था टाइटैनिक फिल्म में की गई उनकी एक्टिंग के लिए दुनिया भर में लोगों ने उनकी खूप तारीफ की है इतना ही नहीं इस फिल्म के बाद लियनार्डो और भी जादा पॉपुलर हो गए थे वरतमान में उनकी उम्र 46 साल है जैक डॉसन के बाद अब बारी आती है टाइटैनिक फिल्म की आइकॉनिक हिरोईन कैट विंसलेट की उन्होंने इस फिल्म में डीवा रोस डेविट का किरदार ने भाया था कैट ने अपनी एक्टिंग से इस किरदार में जान डाल दी थी लोग जब भी इस फिल्म के बारे में सोचते हैं तो रोस डेविट का किरदार उनके जहन में सबसे पहले आता है अभी इस अदाकारा की उम्र 45 साल है तो दोस्तों जल्दी से इस वीडियो को लाइक, कॉमेंट, शेयर कर डालिए और ऐसे ही कमाल के वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहे हमारे सेलेब्स फॉर स्टाइल में देन एन नाओ के सेगमेंट के साथ चलिए दोस्तों मिलते है आपसे अगले वीडियो में शुक्रिया